जैसे एक परिवार चलता है, परिवार में एक महिलाओं को या एक पुरुष को मुख्याओं को पूरी अधिकार दिया जाते हैं, पूरी उसको विश्वास जताया जाता है कि आप पूरा काम करोगा अपने घर के लिए, ऐसी अगर एक देश, एक दिल्ली को अगर उसको पूर पूरा दिकार मिलेगा, तो जो उसकी जो फोर्स है, जो सारे अधिकारी है, जो सारी जनता है, जो सारे जोन सब मिल जूल के काम करेंगे, तो सारा अधिकार जब मिलेगा उनको, तो पूरी तरह से काम कर पाएंगी, जब उनको पूरा दिकारी ने दिया तो काम कैसे कर पाए अ START कमें और इस ले Democrats ने राजनीति भी रर्कतेय मेरा हमसें मुर्या जी बावा सॅहाब ने महिलाओं के लिए Sex on योगदाना दिया जो आज स्वटंत्र है आज आप पर स्वटंत्र रहा कि निकलेंगी गो सोने निकलेंगी अगर आप तो दूसरी महिला भी उठाली है तो अगे बढ़ाना है बाबास आपके लिए जो आज निशी में भी और जो पहले महिला 16-16 गंटे की बारे बारे गंटे की नौकरियां करती थी आउने बाबासाब की देन हैं कि उन्हें आठ गंटे के नोगरे करने पड़ती है जो महिला प्रिग्नेंट होती थी उनको चुटी दी आती तो आप क्या कहेंगे महिलाओ को पडेशंदेना चाहिए देन के इतने इतनी सारे सोविजाए उन्होंने महिला उको दी थी अगर आज अगर सवीधान पर नहीं लिखा होता त तो वो सभीधान को जब बाबा साब ने बनाया थे इसको देखे बनाया थे क्योंकि वो पूर दूर दर्शी थे उनको पता था कि आगे होने वाला है तो उन्हें पहले ही सब कुछ लिख दिया था कि ऐसे ऐसे करना है आड़ गंटे की डूटी करनी आए यह इतना में मुआफ इसकों नकिखिया है उन्होंने कह सथार्पासुनारी यह वो ताřन के अधिकार लेकित इस आजाद होने के अ ही एपधीए परवेक्ष में लेकिके पर दलितों की यह उसे करण जाता है जब राजनिति आती है तो दलित काड़ खेलके उनको चुपकर आदे जाता है लेकिन आज हम चाहते हैं कि दलित कभी छुपना बैटे आवशे अब उनको डलितों कभी टाइम आ गया है कि हो बाहर निकल के आएंगे अपना अधिकार मांगे वह अधिकार वह नहीं समानता का परिवार को मुख्या का दर्जा मिलता है कैसे हमें अपना पूरा दर्जा मिलना चाहिए मेरा मेन मकसद है कि मैं लोगों को जाग रूख कर पाऊं जो आज राजनिती में हो रहा है वो पता नहीं चरपाता है आज के समय में हर इंसान इसले दुखे है हर सम्यदाय का व्यक्ति इसले दुखी है क्योंकि अभी जो केंदर में सरकार बैठी है वो आरेसेस को मानते हैं उनके लिए यह भारतिय समिधान जो बावसाब ड्रक्टर अंबेटकर के दुवारा दिया गया इसमें उनकी कोई आस्तिया नहीं है उसकी धजियां उड़ाना चाहते हैं इसको खतम कर देना चाहते हैं व सुद्र लोग जिसमें स्टी ओवी सी सभी आते हैं पर दिर के बाट करते हैं और अगया है और इस तरह से घड़ना पैदा की गई है है डाक्टर साहब अंबेड करके प्रति जो मनुवात इनका जो समिधान है उसके प्रति इन्हों ने इस कदर उनको गुलाब बना लिया था कि वह आस तक उसी में आस्ता रखते हैं समझाने के बाद भी वो लोग जल्दी से समझते नहीं है तो जैसे जैसे सिक्षा बढ़े सत्त समाज एक जुट हो गया यह लोग साथ आपको देख देखने को भी ना मिलें यह देश से भागे हुए यह आपको ने जा रहा है तो यह आपको बिजेबी का बाद गुजार करते हैं यह लोग इतना हम हम स्टी और वी स्टी को दबाना चाहर है हमें उतना फाइदा मिल रहा है इस से हमारे लोगों के पीछ यह स्टा हमारी है यह लोग बाहर से लोग है और जिन्हों के गुलाम बनाए रखा और अभी भी इनकी यही साजिस है कि इन पिचासी प्रतीसत को इनकी इतिहास का बताना लगे और इनको उसी दर्जे में रखा जाए जो समिधान से पहले था करेंगे या वो मसीन से कराना पसंद करेंगे जन जन की यही मांग है कि चुनाव बैलेट पेपर से ही होना चाहिए क्योंकि इन्होंने पूरी तैयारी जब से समिधान लागू हुआ तभी से अपनी पूरी तैयारी करते हैं कि हमें हर हालत में समिधान को खतम करना उसके लिए इन्होंने सारे अपने ऑफिसर्स सारे विभागों में लगाए और उनको इस तरह तैयार किया क्रेंग दे करके कि आज वो सब बिग गए हैं तो इवियम में सैटिंग करके अब सत्ता में आ रहे हैं अदर्वाइज एक एक जन इन से दुखी है इसमें कोई डाउट ही नहीं है बैलेट पेपर से ही चुनाव होना चाहिए तब ही आम आदमी का जो मत है वो सही तरीके से पड़ पाएगा और आम जन ने किसको आमिन सरकार बनाने का आदेश दिया वो असलियत में तब पता लगता है झाल